दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। वीडियो में बात करेंगे दोस्तों स्कॉटलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी मैच के बारे में। हम सभी जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के जीतने के चांसेस लगभग 98% है, थोड़े बहुत ज्यादा ही होंगे और लेकिन अगर स्कॉटलैंड के थोड़े से भी चांसेस तो क्यों है, कौन कौन से प्लेयर्स हैं जो टीम में जगह बना सकते हैं स्कॉटलैंड की तरफ से, और स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टनसी की कौन बेस्ट चॉइस होगा, इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। वीडियो को ध्यान से देख लेना, एक अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार कर लोगे। और जो फाइनल टीम फाइनल अपडेट है दोस्तों वो तो आपको हमेशा की तरह Telegram पर ही मिल पाएगा, तो अगर Telegram पे नहीं हो तो ज्वाइन करके रखो, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन और आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। दोस्तों मैच होगा दोस्तों ग्रेंज क्रिकेट ग्राउंड पे, और इस मैदान के ऊपर टोटल जो मैचेस हो चुके हैं वो है पंद्रह, जिनमें से ग्यारह बार ऐसा हुआ है जब पहले बैटिंग जिस टीम ने की ना उसने मैच को विन किया है। वैसे देखा जाए तो ये मैच ऑस्ट्रेलिया को ही जीतना है, अब चाहे वो पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे। बस इतना कह सकते हैं कि अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी तो स्कोर कुछ ऐसा हो सकता है, और अगर स्कॉटलैंड पहले बैटिंग कर रही है तो स्कोर कुछ आपको यहां पर देखने मिल सकता है। इतना अंतर आपको देखने मिल सकता है। बाकी जो चांसेस जीतने के हैं वो ऑस्ट्रेलिया के ही ज्यादा हैं। अगर इस मैदान पर खेले गए कुछ पुराने मैचेस की चर्चा करें तो आखिरी बार स्कॉटलैंड ने दो सौ तेरह बनाया था आयरलैंड के सामने। दोस्तों आयरलैंड अच्छी टीम है, उसकी बल्लेबाजी चाहे जैसी भी हो, लेकिन आयरलैंड की गेंदबाजी तो अच्छी है। फिर यहाँ पे स्कोर करने वाले प्लेयर थे ब्रेंडन, नंबर तीन पे खेल रहे थे, और यहाँ पे नंबर चार के प्लेयर रिची बेरिंगटन ने स्कोर किया था। यहाँ पे वैन हार्डिन ने स्कोर किया था, ये ओपन कर रहे थे, और निक ने स्कोर किया था, ये भी ओपन करने आए थे। तो बहुत हद तक ये देखने मिल जाएगा कि जो टॉप ऑर्डर है वो आपको बेहतर करके दे सकता है। पावर प्ले के अंदर लगभग लगभग आपको 45 से लेकर 50 रन का स्कोर देखने मिल जाएगा, तो इसके बीच में आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। और रही बात पावर प्ले के अंदर विकेट की, तो कम से कम एक विकेट हम फर्स्ट इनिंग के अंदर पावर प्ले में देख सकते हैं। स्कॉटलैंड के थोड़े ज्यादा हो सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया का जीरो हो सकता है। इतनी सी बस आपको बात का ध्यान रखना है। अब अगर बात करी जाए सेकंड इनिंग की, तो सेकंड इनिंग में क्या हुआ है, नंबर आठ, नंबर दो, यहाँ पे नंबर पांच और नंबर तीन के प्लेयर ने स्कोर किया है। कंसिस्टेंसी के नाम पे कुछ भी ऐसा नहीं है जिसको फॉलो किया जा सके। स्पिनर्स और फास्ट बॉलर्स की अगर बात की जाए तो तीन विकेट स्पिनर्स के यहाँ, सात विकेट यहाँ थे, चार यहाँ थे और पांच यहाँ थे। मतलब एडम जाम्पा अगर खेल रहे हैं ना तो उनका काम तो मतलब रहेगा इस मैच के अंदर, इस चीज का ध्यान रख लीजिएगा। चलिए दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस को जरा देख लेते हैं। लास्ट टाइम जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई तो स्कॉटलैंड ने एक सौ अस्सी किया था, ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ छियासी कर लिया था। इस मैच में ब्रेंडन मैकलम का साठ, रिची बेरेंटन के बयालीस थे, जॉर्जी मुंसे का पैंतीस था।
मार्क वॉट और साफियान शरीफी ने दो विकेट निकाले थे। तो दूसरी तरफ ट्रेविस हेड का अड़सठ था, स्टोइनिस का उनसठ था और मैक्सवेल ने दो विकेट निकाले थे। चूंकि इस मैच में मैक्सवेल अभी नहीं खेल रहे हैं। अब Playing 11 की अगर बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पे जॉर्जी मुनसे और मिचेल जॉन्स आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। ब्रेंडन मैकमुलन आपको नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। नंबर चार पे आपको रिची बेरिंगटन मिल जाएंगे जो कि राइट हैंड बैटिंग करते हैं। Matthew Cross wicket keeper right hand batting. इसके बाद मिचेल लीस्क हैं जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग आपको दोनों करके दे सकते हैं। क्रिस ग्रीविस भी सेम सिचुएशन है। इसके बाद गेंदबाजी सेक्शन है Mark Watt, Brad Curry, Safyaan Sharifi और ब्रैड व्हील का। पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी कौन कौन कर सकता है? पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी एक ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज का इस्तेमाल हो सकता है मार्क वॉट का। इसके अलावा शाफियान शरीफ, ब्रैड करी और ब्रैड will आपको नजर आएंगे। डेथ ओवर में भी इन्हीं का इस्तेमाल आप थोड़ा सा ज्यादा देख पाएंगे। अब चलिए दोस्तों रिकॉर्ड्स पे जरा बात कर लेते हैं कि कौन कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके रिकॉर्ड्स बेहतर हैं, जिन पर रिस्क लिया जा सकता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। हालांकि दोस्तों आज थोड़ा अलग तरीके से वीडियो आ रहा है आप लोगों के सामने, तो आप लोगों को लग रहा होगा कि यार विकास भाई ने क्या कर दिया। विकास भाई की भी मजबूरी है थोड़ी सी आज। चलिए जॉर्जी मुनसे इस मैदान पे 29 का बैटिंग एवरेज है, दो बार 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। इसके अलावा ब्रेंडन मैकमुलन का भी दो पचास है छह इनिंग्स के अंदर। रिची बैरिंगटन का 40 का बैटिंग एवरेज और चार पचास है। मैथ्यू क्रॉस, मिचेल लीस्क और क्रिस ग्रीविस, इन तीनों ने ऐसा कोई बहुत कमाल नहीं किया है। गेंदबाजी में देखेंगे तो मिचेल लीस्क के पास में 18 विकेट है और ग्रीविस के पास में चार विकेट है, मार्क वॉट के पास में 15 विकेट है, ब्रैड करी के पास में 6 में 12 और शाफियान शरीफ के पास में 15 इनिंग में 14 विकेट आपको नजर आएंगे। अब यहां से जो पहला नाम है वो है जॉर्जी मुनसे का। जॉर्जी मुनसे 32 का बैटिंग एवरेज मेंटेन करते हैं। जब पहले बैटिंग करते हैं 38 के बैटिंग एवरेज से खेलते हैं, जिसमें चार पचास और एक बार 100 से ऊपर का स्कोर शामिल है। कमजोरी के नाम पे फास्ट बॉलिंग और लेग स्पिन इनकी बहुत बड़ी दिक्कत है। यहां पर आपको देखने मिलेगा रिले मेरेड आर मेरेडिथ और एडम जाम्पा। चूंकि एडम जाम्पा अब नई गेंद से तो गेंदबाजी नहीं करेंगे तो जंपा वाली दिक्कत तो खत्म है। अब दिक्कत होगी तो आर मेरेडिथ से हो सकती है और या फिर नेथन एलिस जो कि नई गेंद से गेंदबाजी करेंगे। इसके बाद नंबर दो पे कौन मिलेगा आपको? मिचेल जॉन्स। इन्होंने एक बार पचास किया है दस इनिंग के अंदर, तो हाल फिलहाल में यहां तो रिस्क लेना बनता नहीं है, तो इनको तो हम छोड़ के चलेंगे। जो नया पावर प्ले के साथ हमारी गेंदबाजी होगी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, उसका विकेट मतलब उसको विकेट मिल जाएगा ये वाला। फिर नंबर तीन पे आपको कौन मिलता है? ब्रेंडन मैकमुलन। ब्रेंडन मैकमुलन इस टीम के एक बेहतर प्लेयर है। अगर आप रिकॉर्ड की बात करोगे तो ऑस्ट्रेलिया के सामने भी पहले एक बार पचास बना चुके हैं और अगर हम टी ट्वेंटी आईज के इनके रिकॉर्ड देखें तो टोटल नौ पारियां खेली हैं, जिसमें चार बड़े स्कोर इनके बैट से निकल चुके हैं। चाहे पहले बैटिंग की हो चाहे सेकंड बैटिंग की हो, दोनों इनिंग्स में रिकॉर्ड अच्छा है और एक विकेट भी इनके खाते में। चूंकि हम गेंदबाजी पर डिपेंड नहीं रहेंगे, हम डिपेंड करेंगे बल्लेबाजी के ऊपर, इसीलिए इनको टीम में रखा जा सकता है ग्रैंड लीग के अंदर। इसके बाद अगर आप इनकी कमजोरी देखेंगे तो लेग स्पिन इनकी समस्या है। ये विकेट जरूर जाम्पा के लिए मिल सकता है, क्योंकि अगर छह ओवर के बाद तक ये डटे रहे तो फिर जाम्पा इनके सामने आएंगे तो इनकी मुसीबतें बढ़ा सकते हैं। नंबर चार पे मिलेंगे रिची बैरिंगटन। रिची बैरिंगटन के पास में छह पचास है। इस टीम के सामने मतलब ऑस्ट्रेलिया के सामने पहले बयालीस कर चुके हैं और थर्टी एट का इनका बैटिंग एवरेज है। पहले बैटिंग करते हुए पांच पचास और एक बार सौ से ऊपर का स्कोर इनके खाते में दर्ज है। फिर नंबर पांच में मिलते हैं मैथ्यू क्रॉस। मैथ्यू क्रॉस ने ऐसा कुछ खास किया नहीं है, तो यहाँ आपको दिमाग नहीं लगाना। इनको लेफ्ट आर्म मीडियम और राइट आर्म मीडियम दोनों से दिक्कत है और दो राइट आर्म मीडियम से तो पूरी टीम भरी पड़ी है, इसीलिए यहाँ तो दिमाग लगाना मत। ये तो तुक्के से ही रन बन जाए तो बन जाए, नहीं तो चांसेस कम है। फिर है मिचेल लीस्क। मिचेल लीस्क गेंदबाजी कर लेते हैं ठीक ठाक। अब आप अगर लेफ्ट हैंड बैट्समैन तलाशने जाओगे ऑस्ट्रेलिया की टीम में तो आपको एक मिलेगा ट्रेविस हेड और उसके अलावा फिर आप लेफ्ट हैंड बैट्समैन नहीं ढूंढ पाओगे। तो इसीलिए यहाँ पे ज्यादा दिमाग अभी नहीं लगा रहा हूं मैं। बैटिंग इनकी थोड़ी सी कमजोर और गेंदबाजी ठीक है, लेकिन गेंदबाजी की तरफ से देखेंगे तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन नहीं होने की वजह से ज्यादा हाल फिलहाल में मैं इनको थोड़ा सा अवॉइड करूंगा। फिर है दोस्तों क्रिस ग्रीविस, लेग ब्रेक है, इक्कीस इनिंग पंद्रह विकेट है, तो ट्वेंटी थ्री का बैटिंग एवरेज है। अब दोस्तों इनकी गेंदबाजी थोड़ी सी कमजोर है, इक्कीस पारी खेली है, मात्र पंद्रह विकेट मिले हैं, तो मैं क्या ही हम डिपेंड करेंगे। हाल फिलहाल की स्थिति में यह है कि राइट हैंड बैट्समैन ज्यादा है, अगर रिस्क उठाना हो तो ग्रैंड लीग में, मिनी लीग में वहां उठा सकते हैं। इसके बाद अगला जो नाम मिलेगा मार्क वॉट का है। ये प्लेयर ठीक है, इसको एक विकेट दो विकेट के लिए आप अपनी टीम में जगह दे सकते हो। स्मॉल लीग की भी बात कर रहा हूं, अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रही है तो फिर आप एक आध एक विकेट दो विकेट के लिए ट्राई कर सकते हो। इसके बाद ब्रैड व्हील है, चौदह इनिंग सत्रह विकेट है, डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे, बहुत अच्छा बेनिफिट है। पहले गेंदबाजी करते हुए छह विकेट, सेकंड करते हुए ग्यारह विकेट इनके खाते में दर्ज है। इसके बाद दोस्तों जो अगला नाम आपको मिलेगा वो left arm medium Brad Currie है। इन्होंने रिसेंटली अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अच्छी गेंदबाजी की है, पर देखने वाली बात यह भी कि ज्यादातर मैचेस छोटी टीम्स के खिलाफ खेले हुए हैं, लेकिन फिर भी दस इनिंग में सत्रह विकेट है। और शाफियान शरीफ है जिन्होंने तेरह पारियों में सोलह विकेट निकाले हैं, ग्यारह इनिंग में चौदह विकेट है जब सेकंड इनिंग में गेंदबाजी की है। अब बात करें अगर ऑस्ट्रेलिया के बारे में, अब यहाँ ऑस्ट्रेलिया की तरफ आपको ज्यादा कुछ देखने की जरूरत पड़ेगी नहीं। जैक फ्रेजर खेलेंगे, फाइनली आपको डेब्यू करते नजर आएंगे अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे, ट्रेविस हेड के साथ में ओपन करेंगे, फिर मिचेल मार्श नंबर तीन पे मिल जाएंगे। विकेट कीपर में जॉश इंग्लिस हैं, फिर यहाँ से तीन और दो ऑलराउंडर मार्कस स्टोइनिस और कैमरून ग्रीन और चार रेगुलर गेंदबाज आपको मिलते हैं। अब पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी कौन करेगा? पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी जो है वो आपको मिलने वाली एक तो आर मेरेडिथ से, इसके अलावा मार्कस स्टोइनिस भी नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करते हुए काफी नजर आए। और रिसेंटली हमने ये भी देखा है कि ऑस्ट्रेलिया पिछले कुछ समय से सिर्फ चार रेगुलर गेंदबाजों के साथ में खेली है और Cameron Green, Marcus Stoinis, Maxwell ने मिलकर पांचवें गेंदबाज का काम किया है। पिछले कुछ समय में हम यही देखते हैं। तो अगर ऐसा होता है तो फिर मार्कस स्टोइनिस आपको नई गेंद से गेंदबाजी करते मिल जाएंगे। पर यह है कि डेथ ओवर में आपको स्पेशली नेथन, नेथन एलिस और सीन एबट मिलने जरूर वाले हैं।
अब रिकॉर्ड्स की चर्चा करें, इस मैदान पे ऑस्ट्रेलिया पहली बार खेलेगी तो इनका वेन्यू रिकॉर्ड तो आपको नहीं मिल पाएगा। सीधे चलते हैं प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे। जैक फ्रेजर, इनको आपने टी ट्वेंटीज में खेलते हुए देखा होगा, 160 के स्ट्राइक रेट से खेलने वाला प्लेयर है। हर बॉल पे कोशिश होती है कि चौका या छक्का लगाया जाए, मतलब अगर 15 या 20 गेंदें खेल गए तो चांसेस होंगे कि एक अच्छा स्कोर मिल जाएगा। चूंकि ये अंतर्राष्ट्रीय मैचेस हैं तो थोड़ा सा फिर भी हम ये मान के चलेगा कि एक हाथ रोक कर चलेंगे। टीम में रखेंगे, रिस्क लेते हो तो कैप्टन वाइस कैप्टन कर लेना, सेफ खेलते हो तो एज अ प्लेयर रख लेना। वैसे अभी मैंने देखा था लगभग पंद्रह परसेंट के करीब लोग जो है इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करे हुए हैं। ट्रेविस हेड का बत्तीस का बैटिंग एवरेज और ऑलरेडी स्कॉटलैंड के खिलाफ पहले अड़सठ बना चुके हैं, तो ये बहुत सेफ है। मैंने देखा कि लगभग चालीस से ऊपर परसेंट के लोग जो है वो इनको कैप्टन कर रहे हैं, तो ये इजी चॉइस हो जाएगा आपके लिए सिलेक्शन के लिए। और वैसे रिस्क लेना है, ग्रैंड लीग में जाना है तो हमारे पास फ्रेजर मैकगर्क अच्छी चॉइस है। चार पारी एक विकेट इनके पास है और लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग और ऑर्थोडॉक्स जो है वो इनको थोड़ी समस्या खड़ी करते हैं। तो मार्क वुड एक प्लेयर है जो इनके लिए दिक्कतें बढ़ा सकता है, जो कि सामने वाली टीम के पास में है और अच्छा गेंदबाज भी है। फिर है मिचेल मार्श। मिचेल मार्श का पिछला कुछ समय उतना अच्छा रहा नहीं है, पच्चीस तीस बना देंगे, बहुत बना देंगे, अभी के लिए मेरे दिमाग में इतना ही चल रहा है। बाकी इनका बैटिंग एवरेज तैंतीस का है, तीन पचास है और दो विकेट इन्होंने गेंदबाजी से निकाले। चूंकि गेंदबाजी नहीं करेंगे क्योंकि पिछले काफी समय से नहीं किए, तो उम्मीद तो यही रहेगी कि सिर्फ बल्लेबाजी रहेगी और बल्लेबाजी की दम पे ही हमारी टीम में भी रहेंगे। अब इसके बाद आपको इनकी कमजोरी देखने मिलेगी कि ऑफ स्पिन के सामने थोड़ा फंस जाते हैं कई बार और सामने वाली टीम के पास में मिचेल लीस्क है। इसके बाद जॉश इंग्लिस है। दोस्तों विकेट कीपर में अगर आप जॉश इंग्लिस को रख रहे हो ना तो चांसेस होंगे कि आप ग्लव्स पर ज्यादा डिपेंड करोगे। आप ये मत सोचना कि बैटिंग आ जाएगी और बैटिंग आके बहुत कुछ कमाल होने वाला है। इतना कर सकते हो कि अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रही है तो तो इंग्लिश तक जाना ठीक है, लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया सेकंड बैटिंग कर रही है तो फिर इंग्लिश तक आना मेरे हिसाब से एक रिस्की चॉइस होगा। इनको ऑर्थोडॉक्स और फास्ट बॉलिंग परेशान करती है। सामने वाली टीम के पास में मार्क वॉट हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी कर लेते हैं। और रही बात इनके बैटिंग एवरेज की, तो लगभग छब्बीस का बैटिंग एवरेज है। मार्कस स्टोइनिस गेंदबाजी करेंगे, इसलिए आपको रखना पड़ेगा, मजबूरी है। बल्लेबाजी के लिए तो मैं भी नहीं रख रहा था, पर गेंदबाजी कर रहे हैं और गेंदबाजी में विकेट भी निकाल रहे हैं, सबसे बड़ी बात तो ये है। और ऑलराउंडर है, अगर टीम पहले बैटिंग करे तो फिर आप इनको कैप्टन बना सकते हो, सेकंड बैटिंग कर रही है तो फिर कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाइएगा। कारण क्या है कि पहले बैटिंग करेंगे तो बैटिंग आएगी और गेंदबाजी भी कर लेंगे, लेकिन सेकंड बैटिंग में फिर बैटिंग आने के चांसेस कम हो जाएंगे। तो इसीलिए अगर कैप्टन करना है तो सिर्फ पहले बैटिंग करते हुए इनको राइट आर्म फास्ट बॉलिंग परेशान करती है। बैटिंग एवरेज तैंतीस का है और उनतीस विकेट खाते में दर्ज है। कैमरून ग्रीन बहुत थोड़ी सी गेंदबाजी होगी, एक ओवर दो ओवर डाल सकते हैं। सत्रह का बैटिंग एवरेज है, पांच विकेट है। इनको तो आप छोड़ने का भी रिस्क उठा सकते हो अगर उठाना चाहते हो तो। इसके बाद अगला नाम है टिम डेविड का। यहाँ तक तो मैं नहीं आ रहा हूँ, खिलाड़ी अच्छा है लेकिन बैटिंग मुझे नहीं लगता कि आ पाएगी, इसलिए ज़्यादा दिमाग यहाँ नहीं लगाऊंगा। इसके बाद है सीन एबट।
पंद्रह इनिंग पंद्रह विकेट क्षमता है रखता है बंदा तीन से चार विकेट निकालने की, तो ये बहुत अच्छी चॉइस बनेगा आपके लिए। अगर पहले गेंदबाजी कर रही है टीम तो कैप्टन बन सकता है। इसके बाद अगला जो नाम है नेथन एलिस, ये तो हर एक मैच में कैप्टनसी की दावेदारी पेश करेगा क्योंकि डेथ ओवर का बहुत तगड़ा गेंदबाज है। पहले गेंदबाजी करते हुए आप खुद देख सकते हो कि दस पारी में उन्नीस विकेट है, तो ये हाथ कंगन को आरसी क्या वाली बात है, सामने दिख रहा है, देख सकते हो। लास्ट में जो दो नाम है, जाम्पा, चाहे टीम पहले गेंदबाजी करे सेकंड करे, ये हमेशा अच्छी चॉइस रहेंगे कैप्टनसी के लिए। और इसके बाद आर मेरेडिथ हैं जिन्होंने पांच पारियों में आठ विकेट निकाले हुए हैं अभी तक अपने टी ट्वेंटी आई कैरियर में। अब दोस्तों सीधा अगर कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि Travis Head, Adam Zampa, Fraser, ये बहुत अधिकतर लोगों की चॉइस मिलेंगे। कुछ लोग मार्कस स्टोइनिस के साथ में जाएंगे। अब इनमें रिस्क लेने वाले प्लेयर कौन है? जाम्पा, फ्रेजर और नेथन एलिस। मैक्सिमम लोग हेड और स्टोइनिस को ट्राई कर रहे हैं, आप लोग इन पे रिस्क उठा सकते हो। बचे हुए जो तीन नाम मैंने आपको दिए हुए हैं। टीम कॉम्बिनेशन क्या कहता है? टीम कॉम्बिनेशन बहुत ईजी है, जॉर्जी मुनसे रखे हुए हैं, क्योंकि विकेट कीपर मैं अभी इंग्लिश के साथ नहीं जा रहा हूँ। बाकी टॉस के बाद जो Telegram पे अपडेट आएगा ना, वहां पे आपको क्लियर कर दूंगा कि करना क्या है। Travis Head, Fraser, Mitchell Marsh, Stoinis, Cameron Green, Leask हैं, बाकी चारों गेंदबाज टीम में शामिल है। कप्तान मेरा जाम्पा है, कप्तान वाइस कैप्टनसी का ही खेल है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ही खेल है, बाकी तो सभी प्लेयर्स यही लेके चलने वाले हैं। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों चीजें आपको समझ में आई होंगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और ध्यान रखिएगा this game may be habit forming, financially risky, so please play responsibly. मिलते रहेंगे आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय महाकाल।